तमिलनाडु में बुधवार 8 दिसंबर को क्रैश हुए helicopter में chief of defence staff CDS general Bipin Rawat, उनकी पत्नी Madhulika Rawat और 11 अन्य लोगों की जान चली गई। हादसे का शिकार हुआ helicopter वायुसेना का Mi-17V5 helicopter था। ये medium lift military transport helicopter है। इसकी गिनती दुनिया के सबसे एडवांस मिलिट्री ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर्स में होती है। कजान helicopter नाम की रूसी कंपनी ये helicopter बनाती है। आमतौर पर ये helicopter ट्रूप्स को लाने, ले जाने या सामान ढोने के लिए इस्तेमाल होते हैं, लेकिन इसकी क्षमताओं के चलते इसे वीवीआईपी ट्रांसपोर्ट के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इस helicopter की रेंज एक हज़ार पैंसठ किलोमीटर है। helicopter अधिकतम 4 से 5000 किलोग्राम वजन उठा सकता है। अधिकतम 250 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से उड़ान भर सकता है। हालांकि रूस में निर्मित एमआई सीरीज के ये helicopter पिछले 10 सालों में कई बार हादसों का शिकार हुए हैं। 2010 से अब तक 5 हादसे हो चुके हैं, जिसमें कम से कम 42 लोगों की जान गई है। आइए बताते हैं कब कब हादसे का शिकार हुआ Mi-17V5। पहला, 27 फरवरी 2019। 8 दिसंबर वाले हादसे से पहले Mi-17V5 helicopter के साथ बड़ा हादसा साल 2019 में हुआ था। बालाकोट में सर्जिकल स्ट्राइक के एक दिन बाद 27 फरवरी 2019 को जम्मू कश्मीर के बड़गाम में helicopter क्रैश हुआ था। उसी रात भारत और पाकिस्तान के लड़ाकू विमानों के बीच डॉग फाइट हुई थी। इसमें हमने पाकिस्तान के एफ सिक्सटीन विमान को गिराने का दावा किया था। इस झड़प में भारत का भी लड़ाकू विमान क्रैश हो गया था, जिसके पायलट थे विंग कमांडर अभिनंदन। फिर सुबह बडगाम में Mi-17V5 crash होने की खबर आई थी। इस हादसे में helicopter में सवार 6 वायुसेना के जवानों समेत कुल 7 लोगों की मौत हुई थी। बाद में इस मामले में कोर्ट ऑफ इंक्वायरी शुरू हुई। 6 महीने बाद जांच रिपोर्ट आई और जांच में सामने आया कि हमारे ही एयर डिफेंस सिस्टम से helicopter को मार गिराया गया था। पाकिस्तान की तरफ से हवाई हमले के खतरे की वजह से हमारा एयर डिफेंस सिस्टम तब हाई अलर्ट पर था और दुश्मन का helicopter समझकर हमने अपने Mi-17 को गिरा दिया था। अगली घटना 3 अप्रैल 2018 की है। निर्माण सामग्री ले जा रहा एम सत्रह helicopter 3 अप्रैल 2018 को केदारनाथ में हादसे का शिकार हो गया था। इसमें 6 लोग सवार थे, ये सभी बच गए थे। helicopter गुप्तकाशी से केदारनाथ जा रहा था। हेलीपैड से करीब 60 मीटर पहले केदारनाथ मंदिर की परिधि की दीवार से टकरा गया था। इस helicopter में 6 लोग सवार थे, जिनमें से 4 को हल्की चोटें आई थीं। अगली घटना 6 अक्टूबर 2017 की है। इससे पहले साल 2017 में अरुणाचल प्रदेश में Mi-17V5 हादसे का शिकार हुआ था। हादसा अरुणाचल प्रदेश के यांगसे सेक्टर के चुना में सुबह करीब 6 बजे हुआ था। helicopter भारत चीन सीमा से करीब 12 किलोमीटर और तवांग से करीब 100 किलोमीटर दूर पहाड़ी इलाके में हादसे का शिकार हुआ था। यह helicopter एक हवाई रखरखाव मिशन पर था और उसने तवांग सेक्टर से उड़ान भरी थी। तकनीकी कारणों से helicopter क्रैश हो गया था। इसमें 7 लोगों की मौत हुई थी।
इससे पहले 25 जून 2013 को एक घटना हुई थी। उत्तराखंड में बचाव अभियान के दौरान Indian Air Force का Mi-17V5 helicopter के साथ यह हादसा हुआ था। भारतीय वायुसेना ने घायलों की संख्या आठ बताई थी, जिसमें helicopter के चालक दल के पाँच सदस्य भी शामिल थे। वायुसेना ने एक बयान में कहा था कि गौचर से गुप्तकाशी और केदारनाथ के बचाव अभियान पर helicopter गौरीकुंड के उत्तर में केदारनाथ से वापसी के समय हादसे का शिकार हुआ था। चालक दल के पांच सदस्यों सहित आठ लोग घायल हुए थे। इसके पहले घटना है 30 अगस्त 2012 की। गुजरात में जामनगर के पास एक टेक ऑफ के तुरंत बाद दो helicopter बीच हवा में टकरा गए थे। इसमें सवार पांच अधिकारियों सहित वायुसेना के नौ कर्मियों की मौत हो गई थी। helicopter कथित तौर पर एक बमबारी मिशन के लिए अभ्यास पर था जब हादसा हुआ। घटना के बाद रक्षा मंत्रालय की ओर से जारी बयान में कहा गया था कि नौ कर्मी इन हेलीकॉप्टरों में सवार थे और सभी ने दम तोड़ दिया था। इन हेलीकॉप्टर्स ने जामनगर एयरबेस से उड़ान भरी थी और वे नियमित उड़ान प्रशिक्षण मिशन पर थे। इससे पहले 19 नवंबर 2010 की घटना है। अरुणाचल प्रदेश के तवांग से उड़ान भरने के कुछ मिनट बाद ही Mi-17 helicopter हादसे का शिकार हो गया था। इसमें सवार सभी 12 सशस्त्र बलों के जवानों की मौत हो गई थी। चीन की सीमा से लगे बोमदिर में helicopter हादसे का शिकार हुआ था। मरने वाले 12 लोगों में वायुसेना के 11 अधिकारी थे। इसमें से दो पायलट और एक आर्मी ऑफिसर थे। गुवाहाटी जाने वाले helicopter के तवांग हेलीपैड से उड़ान भरने के कुछ मिनट बाद ही ये हादसा हुआ था। तो ये थी कुल पांच घटनाएं। ये जानकारी आपके लिए लाए थे हमारे साथी डेविड। देखते रहिए Lallantop.